नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आइए देखते हैं एक रूम में अगर पेंट करते हैं तो टोटल कितने रुपए का खर्चा होने वाला है, उसमें पुट्टी कितने रुपए का लगेगा, प्राइमर कितने का लगेगा या पेंट कितने रुपए का लगेगा, लेबर कितने रुपए का लगेगा, ये सभी चीज़ें आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। अगर आप भी अपने घर में पेंट कराने वाले हैं तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि अगर आपके पास कम जगह है या ज़्यादा जगह है जहाँ पे आपको पेंट का काम कराना है और आपको ये नहीं पता है कि उसमें कितना खर्चा होने वाला है, तो चाहे जितना भी जगह है जहाँ पे पेंट करना हो उसमें टोटल कितने रुपए का खर्चा आएगा, वह सभी चीज़ें आप बिल्कुल ही आसानी से कुछ ही सेकंड के अंदर निकाल पाएंगे। ऐसी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी के लिए आप मेरे साथ वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहेंगे। दोस्तों आ, पेंट करने में कितने रुपए लगेगा ये जानने से पहले हमारे को चार पांच चीज़ें यानी चार पांच बातें जो है वे पता होना बेहद ज़रूरी है। जैसे पेंट हमारे को कितने एरिया में करना है, यानी जहाँ पे पेंट होना है और उसका जो एरिया है वे कितने स्क्वायर फीट का है, और जब एरिया पता चल जाएगा तो इससे हम ये निकाल सकते हैं उसमें पुट्टी कितना लगने वाला है, उसमें प्राइमर कितना लगेगा, पेंट कितना लगेगा, और इसी के अनुसार हम लेबर भी निकाल लेंगे कि लेबर कितने रुपए का लगने वाला है। तो आइए एग्जाम्पल के लिए समझते हैं। एक दस बाई दस का हम रूम साइज लेते हैं। इसमें देखते हैं एक दस बाई दस के रूम में पेंट करने का टोटल खर्चा, पुट्टी, प्राइमर, पेंट, लेबर का सभी खर्चा क्या आने वाला है। तो दस बाई दस का रूम है और एक सीलिंग है, तो अगर हम पांचों को यानी कि चार दीवार और एक छत मिला दें तो टोटल जो एरिया है हमारे पास आता है 500 स्क्वायर फीट का, यानी 400 स्क्वायर फीट हमारे जो दीवार है वे हो गई और 100 स्क्वायर फीट जो सीलिंग है, जो छत है उसका हो गया। तो 500 स्क्वायर फीट टोटल एरिया है, जिसमें एक डोर है सात बाई तीन का, जिसका एरिया 21 स्क्वायर फीट इसमें हम आ, कम करने वाले हैं। इसके साथ ही एक विंडो है जिसका साइज चार फीट इंटू तीन फीट का है, जिसका जो एरिया होगा वे 12 स्क्वायर फीट का होगा। तो ये डोर और विंडो का एरिया अगर हम डिडक्ट कर देते हैं तो चार सौ सड़सठ यानी four six seven square feet का जो एरिया है टोटल निकल कर आता है, जहां पर हमारे को पेंट करना है। अब इतने जगह में पुट्टी क्या लगेगा, प्राइमर क्या लगेगा, ये सभी चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं और इसके रेट क्या है वे भी हम अभी देखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पुट्टी की। तो पुट्टी का जो कवरेज एरिया है, एक किलो पुट्टी में लगभग 10 से 12 स्क्वायर फीट एरिया कवर होता है। और पुट्टी के जो रेट की बात करूँ तो अभी 330, 340 या साढ़े तीन सौ के आसपास 20 किलो का जो बैग होता है वे मिल जाता है। इस हिसाब से सोलह रुपये, सत्रह रुपये या साढ़े सत्रह रुपये के आसपास जो पुट्टी का रेट है वे अभी चल रहा है। लेकिन ये कंपनी के अलग अलग कंपनी का जो पुट्टी है थोड़ा सा रेट में डिफरेंस हो सकता है। ज़्यादातर साढ़े तीन सौ के आसपास बीस किलो के जो बैग होते हैं वे मिल जाते हैं। मैं मान के चलता हूँ सत्रह रुपये पर केजी के हिसाब से जो पुट्टी है वे मिल जाएगा और 10 से 12 स्क्वायर फीट एरिया कवर होता है। हमारे पास एरिया है टोटल चार सौ सड़सठ स्क्वायर फीट। अगर मैं मान के चलता हूँ 10 स्क्वायर फीट एरिया कवर होता है तो लगभग 46 किलो जो पुट्टी है वे लगेगा। अब क्योंकि सत्रह रुपये का रेट हमने लिया है तो छियालीस इंटू सत्रह करेंगे तो सात सौ बयासी रुपये आपके जो पुट्टी है वे लग जाएगा। आगे बात करते हैं प्राइमर की, तो जो प्राइमर का कवरेज एरिया है दोस्तों वे होता है लगभग 130 स्क्वायर फीट से लेकर और 150 स्क्वायर फीट तक। और इसके जो रेट है वे एक सौ सत्तर रुपये से लेकर और दो सौ रुपये पर लीटर के हिसाब से ये आ जाता है। और हमारे पास एरिया है चार सौ सड़सठ स्क्वायर फीट, तो इसको हम डिवाइड करेंगे 130 से, तो हमारे पास जो प्राइमर लगने वाले हैं लगभग साढ़े तीन लीटर के आसपास जो प्राइमर है वे लगेगा। और दो सौ रुपये की रेट अगर पकड़ते हैं तो सात सौ रुपये जो प्राइमर है उसमें लग जाएगा। दोस्तों ये जो भी रेट मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ेगा। आगे बात करें पेंट की, तो इन सभी कामों में पेंट कितना लगने वाला है उससे पहले हम ये देखते हैं पेंट का जो कवरेज एरिया है वे कितना होता है। तो पेंट मैं मान के चलता हूँ सत्तर से अस्सी स्क्वायर फीट एरिया एक लीटर पेंट में कवर हो जाता है। और पेंट का जो रेट है वैसे तो दोस्तों अलग-अलग कंपनी के बहुत रेट किसी का ज़्यादा होता है किसी का कम होता है। मैं मान के चलता हूँ लगभग दो से ढाई सौ रुपये पर लीटर में पेंट ठीक ठाक आ जाता है और इसका कवरेज एरिया सत्तर से अस्सी स्क्वायर फीट होता है। और हमारे पास एरिया है चार सौ सड़सठ स्क्वायर फीट, तो साढ़े छः लीटर के लगभग जो पेंट है वे लगने वाले हैं। और ढाई सौ रुपये पर लीटर वाले अगर हम पेंट पकड़ते हैं तो सोलह सौ पच्चीस रुपये पेंट का जो खर्चा है वे निकल कर आ जाता है। आगे बात करें अगर लेबर की, तो दोस्तों लेबर का जो खर्चा है लगभग आठ से दस रुपये पर स्क्वायर फीट का रहता है, लेकिन एरिया वाइज ये जो रेट है कम भी हो सकता है या ज़्यादा भी हो सकता है। हमारे पास टोटल एरिया चार सौ सड़सठ है, अगर हम दस रुपये लेबर रेट पकड़ते हैं तो चार हज़ार छः सौ सत्तर रुपये का जो लेबर का खर्चा है वे हो जाएगा। अब सभी खर्चे हमारे पास आ गया है, जैसे पुट्टी का जो खर्चा है वह सात सौ बयासी रुपये आ रहा है, प्राइमर का सात सौ रुपये और पेंट का जो खर्चा है वह सोलह सौ पच्चीस रुपये का है। इसी प्रकार लेबर का खर्चा चार हज़ार छः सौ सत्तर रुपये का है। टोटल खर्चे की बात करें तो सात हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये, यानी कि आप ये मानकर चल सकते हैं लगभग आठ हज़ार रुपये का खर्चा एक रूम में जो खर्चा है पेंट करने का वे हो रहा है लगभग आठ हज़ार रुपये का। अब मानो आपके पास आ, क्योंकि मैंने 10 बाई 10 के एग्जांपल लिया है, हो सकता है आपके पास बड़े रूम हो या इससे छोटे हो, कोई हॉल हो, पैसेज हो, तो आप उसके पर स्क्वायर फीट के हिसाब से ईजिली उसके जो रेट है वे कैसे निकाल पाएंगे। तो दोस्तों इस जगह पे सात हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये का जो खर्चा है वे आ रहा है चार सौ सड़सठ स्क्वायर फीट एरिए में। इस हिसाब से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो लगभग सोलह से सत्रह रुपये पर स्क्वायर फीट का जो खर्चा है वे निकल कर आ रहा है। अब आपके पास चाहे कम एरिया हो, यानी जैसे आपके 400 स्क्वायर फीट का एरिया हो, 500 का हो, 1000 का हो, 2000 का हो, चाहे 5000 स्क्वायर फीट का एरिया है या इससे भी बड़ा हो, तो आप उसको लगभग 16-17 रुपये या 20 रुपये के आसपास मल्टीप्लाई करेंगे तो जो भी खर्चा होने वाला है वे निकल कर आ जाएगा। और दोस्तों इसके साथ ही जो मैंने आपको ये बताया है, जैसे पुट्टी कितना एरिया कवर करता है या प्राइमर या पेंट, ये सभी चीज़ें डिपेंड करता है काम करने वाले कितना अनुभवी है या जहाँ पे काम हो रहा है वे दीवार कितना अच्छा है। होता क्या है कई बार जैसे अगर दीवार जो है उसके सरफेस सही नहीं होता है तो पुट्टी उस पर थोड़ा सा ज़्यादा चढ़ता है, तो पुट्टी का जो कवरेज एरिया है वे कम हो जाता है, दीवार सही रहता है तो ज़्यादा हो जाता है। इसी प्रकार ये काम जो है पेंट और प्राइमर में भी हो सकता है। तो ये चीज़ें जो कवरेज एरिया है ये कम या ज़्यादा थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों मुझे लगता है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था वे मैं आपको बता चुका हूँ। फिर भी आपके कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके जो भी क्वेरीज रहेगा उस पर अगला वीडियो बनाने की। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में जो कि ऐसे ही घर मकान से रिलेटेड होगा। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आपको धन्यवाद।